विडियो अपने बिटाया है कि होरीड हेंडी वाइज आटिस्ट कौन कौन है इस सीरीज में कौन-कौन से केरिकटर्स रियल लाइफ पर बेस्ड हैं इस सीरीज से जुड़ी क्या कौन्टरवर्सी थी कुछ केरिक्टर फैक्ट्स और थोड़ी बहुत इदरदर की बातें भाई लोगी एफेक्ट्स पता करने में मुझे बहुत मेहनत लगी है पूरा इंटरनेट पूरी दुनिया घूम ले मैंने इसके फेक्ट्स निकालने के लिए तो यार वीडियो पूरा देखकर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब दूरू कर देना आयर तो लेट्स बेगिन Horrid Henry series Horrid Henry book पर बेस्ट है जिसे लिखाता Franciska Simon ने जो कि एक American author है बट England में रहती है और इसे illustrate किया था Tony Ross ने ये series Franciska ने 1994 में लेकी थी जिसका latest edition 2019 में पब्लिश हुआ था इसी book पर 2006 में Horrid Henry animated series बनाई थी Novel Entertainment ने जो कि UK based company है और इसके first season को co-produce किया था Nelvana Enterprises ने जो कि ये Canadian animation company है विच मेक्स दिस series partly British and partly Canadian ये series इंगलाइन में CITV पर स्टार्ट हुई थी जो 2018 से Nicktoons और Netflix पर दिखाए जा रही थी और 2020 से Nickelodeon पर दिखाए जाएगी वहीं इंडिया की बात करें तो 2018 से इशो cartoon पर दिखाए जा रहा है और Netflix पर भी अविलेबल है अगर इशो की Hindi dubbing की बात करें तो राजश कावा सर, Roode Ralph और Henry के डैट के official voice है जूली तेजवानी Miss Battle X के voice है और कौस्तव घोष Henry के official voice actor है और अगर आप भी Instagram यूज करते हो तो उन्हें thank you जरू बोलना और उन्हें follow भी करना ये वीडियो देखने के बाद क्योंकि वो चाहते तो मेरा message एग्नोर भी कर सकते थे और इन दोनों को भी Francis का personally बहुत अच्छे से जानती है Moody Margaret इस शो में भले एक लड़की हो बट रियल में Moody Margaret Moody Martin नाम के लड़की पर पेस्ट है और पहले Moody Martin नाम का लड़का ही इस comic और TV सीरीज में इंक्लूड किया जाने वाला था बट Francis का के husband ने मना कर दिया उन्हें ऐसा करने से तो उन्होंने उसे लड़की बना दिया क्योंकि उनके husband का नाम Martin Stamp है शायद इसलिए बट अब उन्होंने मना क्यों किया ये तो वही जाने मैंने भी फिर उन्हें से जादा पूछा नहीं क्योंकि पती-पती ही आपस का मैटर है मैं क्यों टांगड हूँ वैल, jokes apart Mr. Kel नाम के stuffed toy का नाम Francisca ने उनके बेटे के एक दोस्त के teddy के नाम से लिया है Horrid Henry का character रियल में किसी Henry नाम के person से तो inspired नहीं है बट उसकी inspiration खुद Francisca ही है इसके बारे में डीटिल में आपको अभी next track मि मताऊंगा अगर इस show और comics की inspiration की बात करें तो इसकी inspiration Francisca का खुद के बच्पन से ही मिली है जब वो छोटी थी तो एक छोटे घर में रहती थी जहां वो और उनके तीन और भाईवेन रहते थे जिन में से वो सबसे बड़ी वैन थी वो पूरा दिन घर में धमा चौकले मचाये रखते थे कभी किसी चीज के लिए लड़ लिए तो कभी TV का remote खुद के पास रखने के लिए लड़ाई होती थी क्योंकि सब को पता है जिसके पास remote होगा वही TV का मालिक होगा यह Universal Rule है Henry बिल्कुल वैसा ही है जैसी Francisca थी बच्पन में एग्रेसिव, सेलफिश, लाउड, अपनी मर्जी की मालिक और ऐसा ही उन्होंने हेंडरी को भी बनाया है। हेंडरी बीच-वीच में लोगों को अटेक करने के लिए अलग-अलग अनिमल्स में ट्रांसफॉम हो जाता है। बट वो एक्च्वल में ट्रांसफॉम नहीं होता, ये ट्रांसफॉमेशन बिल्कुल इमेजिनरी ट्रांसफॉमेशन है, जो कि हेंडरी की करन्ट मूड और फिलिंग्स को एक्स्प्रेस करने के लिए दिखाया जाता है। जैसा इंडिया में शिंचैंग के साथ हुआ था आज से 12-13 साल पहले ठीक वैसा ही यूके में हॉरिड हेंडरी के साथ हुआ था। पेरेंट्स को हॉरिड हेंडरी शो एक परसिंट पसंद नहीं था, क्योंकि इस शो को देखकर बच्चे बिगड रहे थे, बत तमीजी कर रहे थे, पेरेंट्स की बात नहीं मान रहे थे। ये कॉंट्रवर्सी तब सामने आई, जब हॉरिड हेंडरी की ऑफिशल इंस्टागरम अकाउंट ने 2017 में एक कॉंट्स अनाउंस किया था, जिसमें हॉरिड हेंडरी की एक इमेज को एडिट करके, किंग हेंडरी कॉंट्स हैश्टेक के साथ अप्लोड करना था, विनर्स औ पहले भी कई प्रोटेस्ट हुए थे इस शो और बुक्स को बंद कराने के, जिसमें लोगों ने फेस्बूक पेज भी बनाया था 2010 में, बट इतने प्रोटेस्ट के बाद भी हॉरिड हेंडरी शिंचैन की तरह बैन नहीं हो पाया, और भाई लोग आप भी चाहते हो, कि आया है, एंड स्क्रीन पर लिंक है, आप आहां से देख सकते हो इस वीडियो को देखने के बाद, इस सीरीज में टोटल 124 प्लस करेक्टर हैं, जिसमें से अल्मुस्ट सभी का, या तो सिर्फ एक सिंगल नाम है, या सरनेम है, या फिर उनको एक निकने भी दिया हुआ है, जो कि उनके नाम के फर्स लेटर से मैच होता है, लेकिन मिस ओड बॉर्ड एक ऐसी करेक्टर है, जिनका लास्ट नेम ओड बॉर्ड उनके फर्स नाम सिंथिया के फर्स लेटर से मैच नहीं होता, यहा तक कि मिस बैटल एक्स का फर्स नाम बॉर्ड का भी उनके लास्ट ने और मूवी में अलग है शो में वो बहुत शांत सोभव की हैं मूवी में वो बहुत इंटेलिजेंट है और उनका फर्स नेम लीडिया है रूडर एल्फ की बात करें तो अभी तो बहुत ही रूड है बट जब बड़ा होगा तो बहुत ही जेंटल और वेल बिहेवड बन्दा यहां मैंने जाहिल वर्ड इसलिए उसकिया है क्योंकि इसकी बुक को रिवीव करते टाइम एक क्रिटिक ने यह वर्ड उसकिया था भाई लोग वीडियो कर पसंद आयो तो लाइक और शेयर करने में कंजू सी मत दिखाना यार ओल आसन फैट से सुब्स्राइब करना मैं मि इनु माप से जल्द ही तक तक के लिए स्टे सेफ, स्टे इसाइड यूर हाउस, स्टे अवे फोम अन्नेसरी इंटरक्शन, स्टे और स्टे आसम्